हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू सलीम की गली और आज की वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा गाड़ी के इंजन के जो आर्पियम है वो हाई क्यूं होते हैं क्यूंकि मेरे पास इस चीज के उपर बहुत सारे कमेंट आते हैं तो दोस्तों मैंने सोचा ये वीडियो बना जाता है और कितनी देर में ये नॉर्मल कंडिशन में आता है वो भी मैं आपको अभी दिखाने वाला हूं ठीक है तो चलते हैं गाड़ी के अंदर और इसको स्टार्ट करके देख लेते हैं और अभी सुबह सुबह मैं पहली बारी स्टार्ट कर रहा हूं गाड़ी को ठीक ह तो RPM का भी पता लग जाएगा तो दोस्तो देख सकते हो वैसे तो आज ज़्यादा देर इसका RPM इतना हाई नहीं रहा लेकिन अभी हाई है इसका ठीक है और अभी मैं आपको इंजन की आवाज भी सुना के दिखा देता हूँ अभी थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा है इसका RPM ठीक है मैं माइक को इंजन के पास ले जाता हूँ तो दोस्तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ ये प्रॉबलम फेस करनी पड़ती है ज़्यादा तर हमें सर्दियों में ठीक है और दिन के मुकाबले से रात को तो और भी ज़्यादा ठंड रहती है और जब हम सुबा आकर अपनी गाड़ी को स्टार्ट करते हैं तो गाड़ी का इंजन एकदम से बहुत ज़्यादा हाई जाता है गाड़ी स्टार्ट होते ही ठीक है जैसे ही गाड़ी का engine high जाता है तो कुछ second में थोड़ा सा कम हो जाता है लेकिन वो थोड़ा सा ही कम होता है बिल्कुल normal condition में नहीं आता है और जैसे हम गाड़ी को fit drive करके चलने लगते हैं तो हमें केबिन में बैठे हुए भी मैसूस होता है जैसे हम इरिटेट होने लगते हैं तो दोस्तों इसका जो reason है गाड़ी के engine के rpm high रहने का वो यही है कि जब तक हमारी गाड़ी के engine का temperature नॉर्मल condition में नहीं आ जाता है जो के हमारी गाड़ी के engine को चाहिए मतलब ना जादा गरम ना जादा ठंडा तब तक हमारी गाड़ी का जो ECO होता है वो engine को signal बेशता है और हमारी गाड़ी का engine अपने rpm को तेज रखता है और जादा fuel burn करता है ठीक है और fuel जादा burn होगा तो उसकी वज़े से जल्दी से जल्दी हमारी गाड़ी के engine का जो temperature है वो नॉर्मल condition में आ जाएगा जितना temperature हमारी गाड़ी के engine को चाहिए इसी वज़े से गाड़ी के engine का rpm जादा हाई रहता है खासकर सुबह सुबह स्टार्ट करने में ठीक है अगर हम दिन में स्टार्ट करते हैं और गाड़ी अमारी बाहर दूप में कड़ी है तो ये सिरिफ कुछी सेकिंड में खुदी नर्मल हो जाता है गाड़ी के engine का rpm ठीक है और दोस्तों ये वाली जो बात मैंने अभी आपको बताईए engine के rpm के बारे में ये 50% लोग जानते होंगे हो सकता है ज्यादा भी जानते होंगे इस बात को ठीक है मैं पक्का नहीं कह सकता ज्यादा तर जितने भी कार चलाने वाले हैं वो इस चीज को जानते हैं समझते हैं ठीक है लेकिन दोस्तों जिन लोगों का rpm कमी नहीं हो रहा है गाड़ी को 5-10 मिनट स्टार्ट करने के बाद भी उनके engine का rpm कम नहीं हो रहा है तो उनको क्या करना चाहिए दोस्तों ये problem मेरे साथ भी अभी आई थी पिछले कुछ द आते हो आप दूसरा vehicle यूज करते हो ठीक है हफते में एक दो बार चलाते हो या फिर एक दिन छोड़के चलाते हो कहने का मतलब यह है अगर आप अपने गाड़ी को कम चलाते हो तब भी ये problem आपके साथ आ सकती है ठीक है और दूसरी बात जो यह है कि अगर आपकी गाड़ फेस करनी पड़ सकती है ठीक है मेरी गाड़ी की service overdue हो चुकी है इसलिए मुझे अभी ये problem फेस करनी पड़ रही थी लेकिन दोस्तों अभी देख सकते हो अभी मैं अपने गाड़ी को जैसे drive कर रहा हूं तो मेरी गाड़ी का जो engine का अभी rpm है वो बिलकुल normal condition में आ चुका ठीक है जो के हमारे गाड़ी के engine का normal temperature रहना चीए उतना हो चुका है तो ये चीज ऐसे भी ठीक हो जाती है तो गाड़ी को start करने के बाद आपको क्या करना है जो हमारी गाड़ी का accelerator pedal होता है उसको आपको बार बार ऐसे प्रेस करना है दो तिन बार जैसे अब कभी आपने द लेकिन मैं स्रीफ एक एक्जामपल बता रहा हूँ आपको गाड़ी को start करना है start करने के बाद जो हमारा accelerator पैडल है उसको दो तीन बार प्रेस करना है ठीक है उससे क्या होगा आपके गाड़ी के engine का RPM बहुत high होगा ठीक है जिससे के जल्दी से जल्दी engine गरम होना start हो जाए तो दोस्तो इसका तीसरा कारण भी हो सकता है ठीक है और वो तीसरा कारण क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ जो हमारी गाड़ी के engine का RPM sensor होता है वो अगर खराब हो जाए तो आप कितनी देर अपनी गाड़ी को drive कर लो या अपनी गाड़ी के engine को start करके रख लो और जो गाड़ी के engine का temperature है वो भी बिलकुल normal हो चुका है उसके बाद भी आपके engine के जो RPM है वो बहुत ज्यादा हाई है तो दोस्तो पक्का आपका जो RPM sensor है वो खराब हो चुका है उसको आपको check कराना पड़ेगा ठीक है तो इसका सारा जो fund है दोस्तो वो इसी चीज पर है engine के temperature प अगर नहीं लाएंगे तब तक हमारे गाड़ी के engine का जो RPM है वो ज़्यादा रहेगा ठीक है आपको irritate करेगी उसकी आवाज engine के RPM की ठीक है तो इससे चुटकारा पाने का यही तरीका है अगर आपके engine के RPM का sensor बिलकुल ठीक है तो आप ये दो trick अपना सकते हो तो दोस्तो य ये वीडियो अगर आपको informative लगी है तो मुझे comment करके जरूर बताना और अगर आप मुझे direct बात करना चाते हो तो मुझे Instagram पर follow करके वहाँ पर मुझे message कर सकते हो मेरे Instagram का link आपको description में मिल जाएगा तो आज की वीडियो में फिलाल इतना ही अगली वीडियो आने तक के ये बाए दो तो